पर थोड़े छोले पड़े तो, तो मैंने सोचा कुछ नई रेसिपी बनाई जाए। तो यहाँ पर हमने बनाया एकदम क्रिस्पी वड़ा। रिजल्ट देख सकते हो दोस्तों, देखते मुंह में पानी आ गया ना, अंदर से सॉफ्ट बाहर से बहुत ही क्रिस्पी। एक बार आप ये तरीके से वड़े खाओगे ना दोस्तों, सही में मैं कहती हूँ खाते ही रह जाओगे। मेरे घर में मैंने बनाया तो सभी को बहुत ही पसंद आया, तब से मैं एक दो बार बना ही लेती हूँ। शाम की छोटी मोटी भूख हो या सुबह का नाश्ता हो या घर पर कोई मेहमान आ जाए, एकदम बेस्ट नाश्ता है।
यहाँ पे हमने आधा कप छोले लेना है, बड़ा वाला छोले लेना है दोस्तों, छोटा वाला छोले ना ले, इसका जो स्वाद एक नंबर लगता है। इसे हमने रात भर पानी में भिगो के रख लिया था। अब करेंगे मेन प्रोसेस। यहाँ पे हमने छोटा वाला मिक्सी लेना है। यदि आपके पास ये मिक्सी ना हो तो कोई बात नहीं, आप मिक्सर के जार में भी दरदरा पीस सकते हो। अभी जो छोले हमने लिया था वो इसके अंदर हमें डाल देना है, पानी पूरा निकाल लेना है दोस्तों। दो बार में हम इसे पीसने वाले हैं। इसी के साथ हम डालेंगे तीन हरी मिर्च और आधा इंच अदरक का टुकड़ा, इसमें ही हमें डाल देना है और इसे अच्छी तरह से पीस लेना है। यदि ना हो ना दोस्तों तो टेंशन ना लेना, मिक्सर के जार में सिर्फ दरदरा पीसना है, वो भी बिना पानी के। अब इसे अच्छी तरह से हम पीस लेते हैं। एक बाउल लेके बाउल के अंदर हमने छोले डाल देना। आप देख सकते हो अच्छी तरह से पीस कर हो चुका है एकदम दरदरा। इस तरीके से दरदरा होना चाहिए, तभी वड़े ना कुरकुरित लगते हैं खाने में। अब यहाँ पे एक बड़ा प्याज बारीक कटा हुआ डाल देते हैं। पे डालेंगे आधा चम्मच जीरा। जीरे के साथ ही हमें डाल देना है पाव चम्मच जितनी अजवाइन। अजवाइन को क्रश करके डाले दोस्तों, इसका जो फ्लेवर बहुत ही अच्छा लगता है। एक बार ये वड़े खाओगे ना दोस्तों तो खाते ही रह जाओगे, गारंटी के साथ मैं आपको बताती हूँ। आधा चम्मच यहाँ पे डाल देते धना पाउडर। धना पाउडर के साथ ही हम डालेंगे पाव चम्मच जितनी कश्मीरी मिर्ची पाउडर। ये सिर्फ मैं कलर के लिए यूज़ कर रही हूँ दोस्तों, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पर हमने हरी मिर्च डाली। यदि आप इसमें और तीखा ज़्यादा खाना पसंद करते हो दोस्तों तो मिर्च आपके हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। पाव चम्मच जितनी हल्दी डाल देना है। हल्दी के साथ डाल पाव चम्मच जितना चाट मसाला। यदि चाट मसाला घर में ना हो तो आप इसकी वजह नींबू का रस भी डाल सकते हो। तो इसका जो स्वाद होता है ना चटपटा, बहुत ही बढ़िया लगता है। एक चम्मच यहाँ पे तेल डालना, इसका जो नटी स्वाद एक नंबर लगता है। अब यहाँ पे डाल देते हैं नमक स्वाद अनुसार। आप देख सकते हो यहाँ पे नमक ले ले।
हाँ दोस्तों, यहाँ पर हमने दो चम्मच कॉर्नफ्लावर डालना है और तीन चम्मच बेसन का आटा डालना है। आटे डालते समय कैमरा थोड़ा इशू प्रॉब्लम हो गया तो मैं आपको नहीं दिखा पाई दोस्तों। इसे यहाँ पे इस तरीके से मैं डाल देना और अच्छी तरह से मिक्स कर लेना।
एक बार वड़ा खाओ, खाते रह जाओगे। शाम की छोटी मोटी भूख हो या सुबह की गड़बड़ हो तो एकदम परफेक्ट वड़ा, या घर में कोई मेहमान आ जाए। अब इसे अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेते क्योंकि जो भी हमने सामग्री डाली थी वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अब अभी सारी सामग्री को अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया। आप देख सकते हो इस तरीके से डो के फॉर्म में आ चुका है एकदम बढ़िया सा। हाथों को हमें क्लीन कर लेते हैं। यहाँ पे हाथ को क्लीन कर लिया। अभी यहाँ पे छोटे छोटे साइज के हम वड़े बनाएंगे। आपको कितनी ज़्यादा मोटी या कम साइज है आपके हिसाब से कम या ज़्यादा साइज कर सकते हो। हाँ दोस्तों, शेप आप जो चाहे वो मनसा इसमें दे सकते हो। मैं यहाँ पे एकदम आसान सा शेप में देने वाले हूँ एकदम। अभी इसे अच्छी तरह से गोल गोल कर लेते हैं और हाथों से इसे दबा लेते हैं। थोड़ा हल्का सा पतला दबाना है क्योंकि एकदम ज़्यादा मोटा होगा तो फिर अंदर से हल्का सा कच्चा रहेगा। थोड़ा पतला सा करोगे ना तो फ्राई भी अच्छा हो जाएगा और कुक भी अच्छा हो जाएगा। इस तरीके से सारे वड़े बना लेते हैं सेम टू सेम।
अब यहाँ पे ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है, अभी एक एक वड़ा लेना है, इसमें हमें फ्राई करते जाना है। हाँ दोस्तों, वड़ा फ्राई करते समय एक बात का ध्यान देना कि एकदम गरम गरम ऑयल चाहिए, ठंडा ऑयल बिल्कुल भी नहीं चाहिए। ठंडा ऑयल होगा तो बराबर हमारे वड़े बनेंगे नहीं, ऑयली ऑयली बन जाएंगे। तो इस तरीके से हमें वड़े डालते जाना है। और जैसे ही मैंने वड़े डाल दिए, इसे टच ना करें, थोड़े टाइम के बाद टच करके इसे पलटी करेंगे। अभी आप देख सकते हैं इसे हम टच करेंगे एकदम ईजीली, है ना, थोड़े भी हमारे वड़े ये नहीं हो गए। और इसे उलट पुलट करते जाना है जब तक फ्राई करना, जब तक कि इसका कलर हल्का सा गोल्डन ना हो जाए। और गैस की फ्लेम हमें फास्ट ही रखनी, धीमे आंच पे इसे फ्राई ना करें, इस बात का आपने ध्यान देना है। और बीच बीच में इसे चलाते भी जाना है। मैं एक बार आपको लेके बता देती हूँ, एकदम बढ़िया सा देखते ही मुँह में पानी आ गया है दोस्तों। शाम की छोटी मोटी भूख हो, अभी गर्मी में इतना ही खाना जाना जाता नहीं, तो इसे हल्का फुल्का कुछ मिल जाए तो बस मज़ा आ जाती है। शाम में आप खा सकते हो या कोई मेहमान आ जाए तो आप स्टार्टर के हिसाब से नाश्ते में भी इसे खा सकते हो। झटपट बनकर तैयार हो जाता है नए स्वाद के साथ। और इसे चला लेती हूँ बीच बीच में और गोल्डन फ्राई कर लेती हूँ। पे देख सकते हो अच्छी तरह से हमारे वड़े बनकर तैयार हो गए। इसे मैंने दो मिनट तीन मिनट ऐसे बीच बीच में चलाया भी है दोस्तों। अभी मैं इसको निकाल के बता देती हूँ। और झारे में जैसे यहाँ पे मैंने ऑयल में से निकाला, इसने थोड़ा यानी थोड़ा भी ऑयल पिया नहीं, कुछ भी नहीं, एकदम बढ़िया से नए स्वाद के साथ चटपटे हमारे छोले के वड़े बनकर तैयार हो गए। तो क्यों ना बाकी के सारे वड़े भी हम ऐसे ही फ्राई कर लेते हैं सेम टू सेम। बनकर तैयार हो गए हमारे छोले चने के वड़े। रिजल्ट आपके सामने, देखते ही मुंह में पानी आ गया। कितनी आसान सी रेसिपी दोस्तों। एक वड़ा मैं आपको लेके बता देती हूँ, आप देख सकते हो बाहर से कितना कुरकुरा, अंदर से हल्का सा सॉफ्ट है। घिस के बता देते हो थोड़ा यानी थोड़ा भी ऑयल नहीं, कुछ भी नहीं। वाव, यम्मी यम्मी यम्मी। मैं तोड़ के बता देती हूँ, इजीली टूटा एकदम इजीली, अंदर से हल्का सा सॉफ्ट, बाहर से बहुत ही कुरकुरे है। एक बार ये वड़ा खाओगे ना दोस्तों तो दाल वड़ा खाना भूल जाओगे, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। मेरे घर में तो सभी को यही पसंद आता है और कोई मेहमान आ जाए तो मैं आसानी से बनाकर तैयार करती हूँ और सभी मेरी तारीफ करते हैं। यदि आपको भी आपकी तारीफ सुननी है तो झट से बनाओ और इसका स्वाद लो और हमें बताओ वड़े आपको कैसे लगे।